Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे, अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे और हम सब भी मज़े में हैं। और आज जा रहे हैं मोनू, प्रियंका, शिवांशी वापस मुंबई। दिल ऐसा हो जाता है ना कि नहीं मत जाओ। <laughs> मैंने तो शिवांशी को बोला भी कि तुसी ना जाओ, रह जाओ मेरे पास, बच्ची है वो, सभी कुछ समझ नहीं आता। कभी कभी मन करता है ना कि कुछ ऐसा चार्ट आउट किया जाए कि हम सब लोग साथ रह सकें। ये हर महीने आने जाने का जो झंझट है ना, ये छूट ही जाएगा, फिर इससे हम लोग को आज़ादी मिल जाएगी। यहाँ शर्मा जी का दिल ही नहीं भर रहा है। बाय the way आपको लगेगा शर्मा जी फॉर्मल्स में क्यों बैठे हुए हैं, क्योंकि मोनू भैया लोग कुछ दोपहर में जा रहे थे और जैसे ही शर्मा जी को पता चला कि वो लोग घर आए हुए हैं, मतलब वो वहाँ मम्मी पापा के घर से निकल रहे हैं हमारे घर आने के लिए, सी ऑफ करने के लिए, तो शर्मा जी ब्रेक लेकर ऑफिस से आ गए हैं। फिर रात में उन्होंने काफ़ी देर अपनी शिफ्ट एक्सटेंड भी करी। तो ये लोग वापस जा रहे हैं और मन नहीं हो रहा है शिवांशी को छोड़ने का। ये दो दिन कहाँ बीत गए पता ही नहीं चला। इन लोगों ने एकदम ही सरप्राइज़ ये ट्रिप प्लान करी थी, हम लोग को कोई आइडिया नहीं था कि आने वाले हैं। फ्राइडे नाइट को यहाँ पर वडोदरा जब पहुँचे तब वीडियो कॉल के ज़रिए पता चला कि अरे बैकग्राउंड तो मम्मी के घर का है, तो क्या वडोदरा पहुँच गए। फिर मोनू भैया ने रिवील किया कि हाँ मैं सरप्राइज़ दे रहा था आप लोगों को, हम लोग यहाँ पहुँच चुके हैं। फिर सैटरडे संडे तो खैर सारा घूमने में ही निकल गया। पिछले मेरे व्लॉग आपने देखे हैं तो आपको पता होगा मैं किस बारे में बात कर रही हूँ। और बाय कहना इतना मुश्किल क्यों होता है। सुबह के काम से मैं बिल्कुल फ्री हो चुकी थी। मैंने एक आइसक्रीम केक होता है ना, वाडीलाल में बड़े अच्छे अच्छे आइसक्रीम केक होते हैं, वो मंगाया था। हम लोगों ने साथ में मिलकर बैठकर खाया, बातें करी थोड़ी देर। फिर उन लोगों को काफ़ी लेट हो जाता है क्योंकि मुंबई पहुंचना भी है, थोड़ा वक्त लगता है यहाँ से वहाँ पहुँचने में। आप रुकते हुए जाएंगे तो सात साढ़े सात घंटे तो लग ही जाते हैं। तो उसके बाद फिर ये सीधे शाम में मैं आपसे मिल रही हूँ। मैं गोभी लेकर आई थी एंड I thought कि चलो आज मैं आलू gobi masala बनाती हूँ, जो कि बहुत ही अमेजिंग बनता है। रेसिपी भी आसान है, थोड़े से ट्वीक्स हैं इसमें रेगुलर रेसिपी के कंपैरिजन में, बट वो थोड़ी थोड़ी चीज़ें एक्स्ट्रा ऐड करने से इसका फ्लेवर एंड टेस्ट बहुत इन्हांस हो जाता है। अगर आप मेरी तरह गोभी के फ़ैन हो ना, तो ये आलू gobi masala आपको बहुत पसंद आने वाला है। इनफैक्ट आपके घर में कोई स्पेशल ओकेजन हो, फ्रेंड्स आ रहे हैं, रिलेटिव्स आ रहे हैं, गेस्ट आ रहे हैं ना, तो आप उनके लिए ये आलू gobi masala बना सकते हो। इसके साथ पूरी तो क्या गज़ब लगती है। मैंने रोटी बनाई थी क्योंकि डिनर में मैं इसको बना रही हूँ।
तो कुछ कुछ सब्ज़ियाँ ऐसी होती हैं जिसमें मोटे कटे हुए प्याज, टमाटर अच्छे लगते हैं, कुछ में उनकी प्योरी अच्छी लगती है, बट कुछ एक सब्ज़ियाँ जो स्पेशली Dhaba-style के होते हैं उसमें है ना ये सभी चीज़ें जितनी बारीक कटी हुई मिले ना क्रश्ड उतनी अच्छी लगती हैं। तो पहले मैं यहाँ पर जिंजर, गार्लिक और ग्रीन चिलीज़ हैं और ये मेरा इलेक्ट्रिक चॉपर है, इसमें डाल करके मैं इनको थोड़ा बारीक बारीक चॉप कर लूँगी। मुझे ये पेस्ट नहीं चाहिए। और क्योंकि मैं गोभी बना रही हूँ तो इसमें मैंने ना थोड़ा सा जिंजर ज़्यादा ही डाला है। यूँ तो किसी भी सब्ज़ी में जितना आपने गार्लिक लिया है उससे आधा ही जिंजर जाता है, बट मैंने इसमें लगभग बराबर ही लिया है क्योंकि गोभी की सब्ज़ी में जिंजर थोड़ा ज़्यादा जाता है स्वाद के लिए भी, और क्योंकि ये गोभी वात कारक होती है तो उसको डाइजेशन में भी हेल्प करता है। इसके बाद वो सारी चीज़ें हो चुकी हैं क्रश, मैंने निकाल लिया है एक साइड पे। दो प्याज भी मैं बिल्कुल बारीक यहाँ चॉप कर लूँगी। अभी मानसून लग गया है ना, थोड़ी मोड़ी बारिश हर जगह पड़ चुकी है, तो इस वजह से प्याज थोड़े थोड़े से ख़राब आने लगते हैं। तो बस वही मैं छील लेने के बाद मुझे दिखा वो पीछे से थोड़ा सा ख़राब हो रखा है, तो वो मैंने रिमूव किया। उसका जो कोर रहता है ना ऊपर सॉलिड जहाँ से सारे पेटल चिपके रहते हैं, वो रिमूव करना ना भूलें कभी भी अनियन से। और इसके बाद अनियंस भी मैंने क्रश कर लिया हैं, बिल्कुल बारीक बारीक चॉप हो गए हैं। कढ़ाई के अंदर ऐड करूँगी मैं थोड़ा सा ऑयल डाला है मैंने, थोड़ा ज़ीरा यहाँ पर, और इसके बाद ज़ीरा अच्छी तरह भुन जाएगा तो बे लीफ थोड़ा सा टुकड़ा करके डाल दूँगी। ये मेरी एक सब्सक्राइबर दोस्त ने मुझे सजेस्ट किया था कि दी आप पूरा मत डालो, इस तरह टुकड़ा करके डाल दीजिए तो वो स्टर करने में ईजी रहता है, क्योंकि बे लीफ जिस भी रेसिपी में डाल के आप मसाला भूनो ना तो वो लंबा सा पत्ता परेशान करता है। इसके बाद मैंने ऐड कर दिया है crushed ginger, garlic and green chillies. ये अच्छी तरह से थोड़े से भून लीजिए, अच्छी खुशबू आने लगेगी। इसके बाद जो प्याज है बिल्कुल ही महीन कटे हुए वो मैंने यहाँ पर ऐड कर दिए हैं। अब ये जो प्याज है इसको अच्छी तरह से हमको भूनना है। और एक सब्सक्राइबर दोस्त का comment था मुझे, वो पूछ रहे थे कि स्टाल और इंडस वैली दोनों ही कढ़ाई आप इस्तेमाल करते हैं, कौन सी आपको बेहतर लगती है, which one will you suggest. तो देखिए स्टाल है ना थोड़ी एक्सपेंसिव है और उसके साथ लिड भी आती है, जबकि जो इंडस वैली है उसके साथ लिड नहीं आती है, बट उसी हिसाब से वो सस्ती भी है। कढ़ाई ऑलमोस्ट सेम ही है। तो अब आपकी क्या प्रेफरेंस है उस हिसाब से आपको जो अच्छा लगे वो आप ख़रीद सकते हो। इसके बाद फिर यहाँ दो तीन दो टमाटर लिए हैं मैंने, इसको भी मैं बिल्कुल बारीक बारीक क्रश कर लूँगी। और ये कढ़ाई, food processor and anything in the vlog आपका डिज़ायरेबल, आपको कोई भी आइटम लगता है ना तो लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपडेट करने की कोशिश की है, आप वहाँ देख सकते हो। लिंक्स क्लिक कर सकते हैं प्रोडक्ट्स के बारे में और थोड़ा ज़्यादा जानने के लिए या ख़रीदने के लिए। यहाँ पे प्याज अच्छी तरह से लाल लाल भुन चुके थे तो मैंने जो टमाटर अभी पीसे थे वो यहाँ पर ऐड कर दिए हैं और अभी ये टमाटर हम अच्छी तरह पकाएंगे। गैस मैंने फुल कर दिया, ऐड करेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। अब कसूरी मेथी देखकर भी मुझे एक comment याद आ रहा है, एक दोस्त ने पूछा था कि कौन सी ब्रांड की कसूरी मेथी है, इतनी अच्छी ग्रीन कलर की है। तो देखिए कसूरी मेथी पे ब्रांड का ऐसा कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सारे ही ब्रांड्स का मेथी शुरू शुरू में ग्रीन ही रहता है। It's just how you keep it, उससे मतलब उसी से फ़र्क पड़ता है कि कितने लंबे समय तक ये ग्रीन रहेगी। तो कसूरी मेथी हमेशा ही फ्रिज में स्टोर करें तो उससे ये हमेशा ग्रीन बनी रहती है। मसाले करेंगे, थोड़ा हल्दी, मिर्ची, धनिया का पाउडर ऐड कर रही हूँ मैं। धनिया पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा डाला है, थोड़े से मेथी दाना मैं ऐड करूँगी, थोड़े से सौंफ के दाने यहाँ ऐड करेंगे। सौंफ आप पीस कर इस्तेमाल करते हो तो सौंफ का पाउडर भी आप ऐड कर सकते हो। सारी चीज़ें बिल्कुल अच्छी तरह से मिला लेंगे मसाले में, इसको थोड़ा पकाएंगे। कुछ एक चीनी के दालें दाने यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ टू बैलेंस द फ्लेवर्स. टमाटर ज़्यादा है तो टाट भी थोड़ा सा बैलेंस हो जाएगा। इतनी सी चीनी से ना सब्ज़ी मीठी नहीं होती है, बट डाल कर देखिएगा एकदम ही बैलेंस हो जाते हैं सारे फ्लेवर्स। मसाला अच्छी तरह भुन गया है, तेल दिखने लगा है जहाँ तहाँ, तो दो बड़े चम्मच घर की मलाई है ये मैंने यहीं पर ऐड कर दी है। अब मलाई को भुने हुए मसाले में मिलाते हुए इसको और थोड़ा सा भूनेंगे, एक डेढ़ मिनट भूनेंगे। मलाई को जितनी देर आप पकाते रहोगे ना वो घी छोड़ देती है, तो उतनी देर हम इसे नहीं पकाएंगे कि इसका घी छूट जाए, बट थोड़ा सा भुन जाए ना एक मिनट जैसा, इतना भूनिए। इसके बाद ये है कटा हुआ गोभी एंड आलू। गोभी मैंने इस साइज़ के फ्लॉरेट्स में काटा और उसकी जो पीछे का जो ये रहता है ना स्टेम, इसको भी थोड़ा सा स्प्लिट कर लिया है जिससे ये जल्दी से कुक हो जाएगी। और आलू वेजेस में ही अच्छे लगते हैं मुझे, आलू गोभी में आपको जैसे अच्छे लगते हैं आप उस तरह काट सकते हो। और आलू की थिकनेस भी आप देख लीजिए। और आलू गोभी को ये जो मसाला हमने तैयार किया है इसमें अच्छी तरह से कोट करके थोड़ी सी देर भूनेंगे। ऐड करेंगे यहाँ पर नमक स्वाद के हिसाब से और इसमें जाएगा थोड़ा पानी भी। इस रेसिपी को अगर बिना पानी के ऐसे ही भून भून के बनाना चाहेंगे ना तो ये जल जाएगी, क्योंकि मसाला बहुत सारा है इसमें, तो इसलिए थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जिससे आलू गोभी को गलने में हेल्प हो। अच्छी तरह से आप यहाँ पे थोड़ा नमक चेक भी कर सकते हो चख करके। अब इसको फुल फ्लेम पे लिड लगा के कुछ पाँच एक मिनट में पकाऊंगी, जिससे जो आ, मेरी आलू गोभी है ना ये हाफ वे डन हो जाए। इसके बाद आप देखिए मैंने गैस कर दी है एकदम स्लो। हाफ वे डन हो जाने के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला। अच्छी तरह से वापस से आलू गोभी को स्टर दे देंगे। कोशिश कीजिएगा ज़्यादा टूटे नहीं, वैसे तो जितना जितना पकती जाएगी ना, अगर टेंडर है बटरी है आपकी गोभी तो वो टूट ही जाती है। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लीजिए। वापस से मैं इस पर लिड लगाऊंगी स्लो फ्लेम पे ही, लगभग पाँच एक मिनट और लगेंगे इसे पकने के लिए। इस तरह से घी छूट पड़ेगा, ऑयल लूज आउट हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा सब्ज़ी अच्छी तरह पक चुकी है। इसकी खुशबू भी लाजवाब होती है। आलू सॉफ्ट हो चुके हैं, गैस कर दिया है मैंने बंद। और गोभी जो है उसका जो स्टेम रहता है ना वो मैंने इसीलिए स्प्लिट किया था क्योंकि वो कभी-कभी पकने में टाइम ले लेता है, बट ये गोभी एकदम ही टेंडर थी, एकदम सॉफ्ट थी। अच्छी तरह से आलू गोभी मेरे पक चुके हैं।
बाय दिस टाइम हस्बैंड भी घर आ चुके थे, वो आज थोड़ा सा लेट आए हैं घर क्योंकि दोपहर में उन्होंने ब्रेक ले लिया था ना, तो वो कॉम्पनसेट करना था उन्हें, उनके जो वर्किंग आवर्स रहते हैं वो तो कंप्लीट करने ही होंगे। घर आते ही उनको इच्छा हो रही थी चाय की, बहुत ज़्यादा थक गए थे, आज शिफ्ट काफ़ी लंबी हो गई थी। तो मैंने एक तरफ चढ़ा दी है चाय, दूसरी तरफ मैं आटा लगा रही हूँ। आटा पाँच मिनट में लग जाता है, इतनी ही देर चाय को अच्छी तरह से कड़ने में पकने में लगती है, इससे भी ज़्यादा टाइम कभी-कभी लग जाता है। तो इधर चाय पकती रहेगी, उधर मैं आटा लगा लेती हूँ। आटा गूँथ करके हो गया है मेरा, देखिए बस अब रेडी भी। इसको मैं ढक्कन लगा के रख दूँगी, कम से कम पंद्रह मिनट रेस्टिंग टाइम आटे को ज़रूर दें। उसके बाद देखिए रोटी बनाना भी कितना आसान हो जाता है, अच्छी तरह से वो गोल गोल भी बनती है, पतली भी हो सकती है, आराम से फूलती भी है और स्वादिष्ट भी बहुत लगती है, एकदम सॉफ्ट रोटियां बनती हैं। और इसके बाद चाय भी उबल चुकी थी तो चाय मैंने छान ली है और अभी मैं फटाफट से जो मेरी रोटियां हैं उनको सेक लूँगी। सारे फुलके साथ में मैं पका रही हूँ। मैं यूजुअली सब लोग को गर्मा गर्म खाना खिलाना पसंद करती हूँ, मुझे पर्सनली भी अच्छा लगता है, बाकी सबको भी गर्मा गर्म रोटियाँ खाना अच्छा लगता है। आ, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है थोड़ा लेट हो जाता है तो फिर आई अवॉइड दिस, क्योंकि अभी बच्चों को भी सोने जाना है तो वो अपने होमवर्क वगैरह में लगे हुए हैं, वो थोड़ी देर में कंप्लीट हो जाएगा। बाय द टाइम मैं किचन से फ्री हो जाऊँगी। शर्मा जी थोड़ा लेट आए थे तो वो भी थोड़ा रिलैक्स हो जाएंगे और फिर साथ में मिलकर हम लोग जो हमारा डिनर है वो कर लेंगे। और ये सीधे नेक्स्ट मॉर्निंग में आपसे मिल रही हूँ। रात में बर्तन वर्तन समेटते हुए, किचन साफ़ करते हुए मुझे काफ़ी लेट हो गया था। मैंने भिंडियाँ बस धो करके रख ली थी। अभी मैं सुबह इन्हें काट रही हूँ। एकदम से धोने के बाद भिंडी अगर आप काटेंगे ना तो वो बहुत अच्छी नहीं बनती है। थोड़ी सी ड्राई ही होनी चाहिए भिंडी किसी भी रेसिपी के लिए, तो वो अच्छे से आ, मतलब नॉन स्टिकी टाइप बनती है। वैसे तो स्लाइम रिमूव करने के दस तरीके हैं, बट ये एक गुड ओल्ड तरीका है कि आपकी जो भिंडी है वो एकदम ही ड्राई हो। अगर आपने अभी धोया तो उसे थोड़ा सा टावल से पोंछ लें, पंखे के नीचे दस मिनट रख दें, उसके बाद ही काटें, उसके ऊपर बिल्कुल भी पानी ना रहे तो भिंडी अच्छी पकती है। तो फटाफट से मैं यहाँ पे भिंडी जो है काट करके तैयार कर रही हूँ।
बच्चों का जो टिफ़िन है वो बनाने की मैं तैयारी शुरू कर रही हूँ। और सुबह उठकर देखा खुशी की तबीयत थोड़ी सी अच्छी नहीं थी। मैं बच्चों को जगाने गई थी ना तो खुशी की तबीयत थोड़ी अच्छी नहीं लग रही थी। फिर उसने मुझे बोला कि मम्मा मेरे को नहीं लग रही है एनर्जी स्कूल जाने की। और सानवी खुशी के स्कूल में ऐसा है कि अगर बच्चा बीमार है ना तो वो लोग एकदम ही स्ट्रेट अवे बोल देते हैं कि बच्चे को स्कूल मत भेजो। अगर हाफ़ डे भी लेना है तो फिर बच्चों को स्कूल मत भेजो, मतलब हाफ़ डे में आप बच्चों को नहीं ले जा सकते हो स्कूल से। तो बेकार में खुशी को परेशान करें, स्कूल से कंप्लेंट आए, इससे अच्छा यही है कि बच्चा घर पे आराम कर ले। आज मैं सिर्फ सानवी का टिफ़िन बना रही हूँ। वैसे तो तैयारी मैं पूरी कर रही हूँ, टिफ़िन भी उसका हो जाएगा, हमारा ब्रेकफास्ट भी हो जाएगा। तो मैं बना रही हूँ आज आलू और भिंडी की सब्ज़ी। भिंडी मैंने थोड़ी बड़ी बड़ी काट ली है, आलू भी कुछ उसी शेप एंड साइज़ में काटने की मैं कोशिश कर रही हूँ। एक जैसी कटी हुई सब्ज़ी से ना दो फ़ायदे होते हैं। एक तो सब्ज़ी देखने में अच्छी लगती है क्योंकि कुछ बहुत छोटे छोटे पीसेस, कुछ बहुत बड़े बड़े पीसेस, ऐसा नज़ारा नहीं होता है। और दूसरा ये भी कि चीज़ों का ना कुकिंग टाइम सेम हो जाता है अगर सेम साइज़ हो। हाँ, जैसे भिंडी तो जल्दी बन जाती है, आलू थोड़ी देर में पकते हैं, तो इसके लिए हम ट्रिक लगाएंगे। जैसे कि मैंने कढ़ाई में ऐड किया है ऑयल, डाला है ज़ीरा, पहले मैं ऐड कर दूँगी आलू। अब आलू ऐसे ही ऑयल में खाली अकेले ही पका लूँगी मैं थोड़ी देर। ये कुछ फोर्टी फिफ्टी परसेंट बहुत जल्दी से पक जाएंगे। ढक्कन लगा दिया है मैंने और इसके बाद मैं भिंडी ऐड करूँगी। तो इसके बाद दोनों चीज़ें देखने में एकदम ही सेम सेम लगेंगी। और यहाँ पर मैंने ऐड कर दी है हरी मिर्ची एंड then कटी हुई भिंडियाँ भी। लाल मिर्ची मैं इसमें नहीं ऐड करूँगी। सुबह मैं कैसे फटाफट से सब्ज़ी बनाऊँ उसके लिए एक बहुत ही अच्छी ट्रिक मैं आपके साथ शेयर करूँगी थोड़ा आगे वीडियो में। पहले मैं आपको एक बड़ी ही फ़नी बात बता देती हूँ। मेरी जो सासू मॉम है ना, उनको ये आलू भिंडी, आलू करेला, आलू लौकी, ये सभी कॉम्बिनेशंस बहुत ही वियर्ड लगते हैं क्योंकि हम लोग है ना, मतलब जहाँ से हम लोग आते हैं वहाँ पे लौकी अलग से पकाई जाती है, भिंडी अलग से पकाई जाती है और करेले अलग से पकते हैं। इनमें हम लोग आलू वालू नहीं डालते। ऐसा नहीं है कि ये सब्जियां नहीं बनती हैं, बनती हैं, बहुत ही फॉन्डली बहुत जगहों पे बनती हैं, बहुत फेवरेट भी होती हैं। It's just that कि हमारे यहाँ भिंडी अकेली बनती है, उसमें आलू नहीं डलता, सिमिलरली करेले एंड लौकी। तो बस उनकी याद आ गई थी तो मैंने आपके साथ ये स्टोरी शेयर कर दी। और यह है वो सुपर फास्ट ट्रिक, यह है वो मसाला जो मैंने आप अगर आपने मेरे दही बड़े वाली वीडियो देखी है ना, उसमें मैंने ये मसाला बनाया था। एक ऑलराउंडर टाइप का मसाला है ये, आपके चाट पकौड़े का टेस्ट बढ़ा देता है। और इस तरह की जो सूखी सब्जियाँ होती हैं ना, जो कढ़ाई में तेल में फ्राई करके बनती हैं, उसमें भी सिर्फ ये मसाला डालने से भी आपका काम हो जाएगा। मैंने ये जो हमारी आलू भिंडी है ना, इसमें डाली थी हरी मिर्चें, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा नमक, कोई मसाला नहीं डाला मैंने, सिर्फ ये वाला जो मसाला बनाया था वो ऐड किया है। लास्ट में थोड़ा सा मैं ऐड कर रही हूँ गरम मसाला और आमचूर पाउडर जो कि मेरा ख़त्म हो चुका है।
भिंडी में आमचूर पाउडर ज़रूर से डलता ही है, इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ। बाकी मुझे और कुछ भी इसमें टेस्ट इन्हेंसर्स वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। आप ये मसाला एक बार ट्राई ज़रूर करना एंड then आपके ये जो कढ़ाई फ्राई, तवा फ्राई सब्जियाँ होती हैं एंड पकौड़े एंड चाट में आप ये डाल करके मुझे बताना आपको कैसा लगा। और गुड मॉर्निंग है, हर रोज़ एक या दो फूल खिले होते हैं जो मुस्कुराते हुए चेहरे से मेरी गुड मॉर्निंग करते हैं। सब्ज़ी पक चुकी थी तो उसको मैंने थोड़ा सा रूम टेम्परेचर आ जाने के लिए रख दिया है। एकदम गर्मा गर्म सब्ज़ी को टिफ़िन में नहीं पैक कर सकते हैं, अदरवाइज़ फिर वो ख़राब होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं और उसमें बहुत सारे वेपर्स गिर जाते हैं, चीज़ें सौगी हो जाती हैं। तो मीनवाइल शानू जा रही है सिर्फ अभी स्कूल, तो सिर्फ उसके टिफ़िन के लिए मैं पराठे बना रही हूँ। एक बार वो स्कूल चली जाएगी, मतलब बस मैं उसका मैं उसे बस में ड्रॉप कराऊँगी, तो उसके बाद घर आ कर के मैं फिर जो बाकी आटा है ना उसके सारे पराठे बना करके तैयार कर लूँगी हम लोग के ब्रेकफास्ट के लिए। तो उसके आज फ्रूट वाले बॉक्स में मैं दे रही हूँ Mango काट करके। उसके क्लासेस एक घंटा कम लगने वाली थी आज, तो सिर्फ दो टिफ़िन ले जाने थे, इसलिए सैलड मैंने एलिमिनेट किया है। वो वैसे भी बहुत कम चाव से खाती है इस तरह की चीज़ें, वो थोड़ी पिकी ईटर है सिंस चाइल्डहुड। मैंगोज़ चाव से खा लेती है, तो मैंने उसे आज सिर्फ फ्रूट देना ही समझदारी समझी। मैंगोज़ काट दिए हैं और अभी उसका खाना सर्व कर दूँगी। वो भिंडी भी ज़रा कम प्यार से खाती है, इसलिए मैं उसके टिफ़िन में कम भिंडी और ज़्यादा आलू वालू चुन चुन के रख रही हूँ। आलू के सहारे में थोड़ी भिंडी वो खा लेगी, बट ज़्यादा भिंडी और कम आलू होगा ना तो फिर वो ज़रा कम खाना खाएगी। And that I just don't want, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा थक जाते हैं इतना खेल कूद करके भी, सारे पीरियड्स अटेंड करके भी, और उसके बाद भी वो अच्छे से खाना ना खाए, मैं सुबह उठ के इतनी मेहनत भी करूँ, सारी चीज़ें वेस्ट ही हो जाएंगी। तो यहाँ मैंने उसके फ्रूट डब्बा भी रेडी कर दिया है, सब्ज़ी भी ऐड कर दी है, पराठे भी मैं ये जो फूड रैप पेपर है इसमें डाल करके इसका टिफ़िन हो चुका है बिल्कुल रेडी।
हो गए रेडी। आज तो हम लोग ऑलमोस्ट ट्वेंटी मिनट जल्दी हो गया है ना। बैग लगा लिया?
हाँ जी मम्मा।
चलो बाहर आ जाओ, खुशी को सोने दो।
और घर वापस आने के बाद मैंने जितना भी आटा बचा हुआ था उसके सारे के सारे पराठे निकाल दिए हैं। और अभी हमको कुछ खाना तो है नहीं, तो इसलिए मैं पराठे जो है कैसरोल में पैक कर दूँगी। तो ब्रेकफास्ट में चाहिए होगा, लेट ब्रेकफास्ट करेंगे या अर्ली लंच करेंगे, उस हिसाब से ये देख लिया जाएगा। फ़िलहाल है सुबह का सबसे बड़ा काम, वो है किचन समेटना। तो फटाफट से मैं सारी की सारी चीज़ें जगह पे रखूँगी और जो बर्तन हैं उनको सफाई करूँगी, किचन सफाई करूँगी।
तो सुबह में जब मैंने किचन की सफाई की थी तो बर्तन मैंने रखे थे डिश वॉशर में, बहुत ज़्यादा नहीं थे इसलिए मैंने रन नहीं किया। फिर शानू आ गई थी स्कूल से, तो तब जो उसका टिफ़िन था और थोड़े और बर्तन हो गए थे वो सभी डाल के मैंने रन कर दिया था। ये हो रहा है शाम का टाइम जब आप मुझे वापस से देख रहे हो।
दूध बॉयल होने के लिए रखा है मैंने। बेसिकली आज सुबह दूध लाना भूल गई थी तो अभी शाम में दूध आया है तो ये उबल जाएगा। इसके बाद मैं रख दूँगी इसको फ्रिज में। और खुशी की थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं थी इसलिए आज वो स्कूल गई नहीं थी। और शानू स्कूल से आने के बाद मैं अभी आप लोगों से मिल रही हूँ। By the way look at my new T shirt. ये है ना एक्स्ट्रा लार्ज है, मतलब बैगी स्टाइल का लूज़ फिट वाला टी शर्ट है। मैं है ना बहुत वक्त से एक, एक दो ऐसा टी शर्ट चाह रही थी तो मैंने मिंत्रा से मंगाया था। आपने देखा होगा मेरे पास दो टी शर्ट्स हैं, एक मॉव कलर का है जिस पे इधर फ्लॉसम लिखा हुआ है और उसी के साथ मैंने सेम कलेक्शन में से एक और मंगाया था जो ब्लू कलर का है जहाँ या जिसमें यहाँ पर गुड वाइब्स लिखा हुआ है। तो वो मैंने ना ऐसे लूज़ फिट समझ के मंगाया था मिंत्रा से, बट वो उतना भी लूज़ नहीं था, थोड़ा सा फिट ही आता है। तो फिर ये मैंने देखा अमेज़ोन पे और मेरा दिल आया कि इसे ले लूँ। तो मुझे पहले लगा कहीं ज़्यादा बैगी बैगी तो नहीं हो गया, क्योंकि मुझे है ना बहुत सारे ब्रांड्स में एल आ जाता है, बहुत सारे ब्रांड्स में फिर एक्सेल भी मैं ले लेती हूँ। तो ये मैंने क्योंकि बड़ा मुझे मंगाना था करके तो मैंने एक स्टेप और ऊपर का ले लिया और अभी लग रहा है कि शायद ज़्यादा लूज़ तो नहीं है, आई थिंक ठीक ही है। और ये मैंने अमेज़ोन से लिया था, एक और मंगाया है तो वो अभी तक आया नहीं है, ये वाला आया तो मैं इसे पहन के ज़रा खुश हो रही हूँ। When I was growing up ना back in my teenage years, उस वक्त तो बहुत ज़्यादा फैशन था बैगी स्टाइल लूज़ एकदम टॉप्स का, स्वेटर टाइप्स, टी शर्ट्स, पुलोवर्स बिल्कुल लूज़ वो होते थे। आपने देखा होगा उस वक्त नाइन्टीज़ के एरा में करिश्मा कपूर, पूजा भट्ट, माधुरी, जूही, दिव्या भारती, बहुत लोग वो सब पहनते थे और नीचे पहनते थे स्लेक्स बोलते थे हम लोग उसको। मैंने अब भी पहना हुआ दिखाती हूँ आपको। और उस वक्त ना स्टेप कट्स करली हेयर का बहुत था उस वक्त, सब लोग ज़्यादा करके वही हेयर कट करवाते थे। तो मैंने तो बहुत बार सानवी आने के बाद पहली बार मेरा हेयर कट करवाया था। बट मैं ये बोल रही थी कि looks like fashion repeats itself. उस वक्त जो था वो अभी वापस है। अभी भी इस तरह के कपड़े मैंने बहुत देखे हैं, सब लोग लूज़ टी शर्ट को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। सिमिलरली दूध उबल गया यार, स्मेल आ रही है। आजकल जो दूध होता है या बैग वाला, वो जब उबलता है तो एक अलग सी स्मेल आती है, आपने कभी ऑब्जर्व किया है? वो दूर से भी पता चल जाता है। मैं अगर रूम के अंदर भी बैठी हूँ ना तो भी मुझे पता चल जाता है कि दूध उबल चुका है। तो आई वाज सेइंग कि फैशन रिपीट्स इटसेल्फ, वो बेल बॉटम्स एंड एवरीथिंग, अभी सिक्वीन्स एंड ऑल वापस आ रहे हैं। मेरी मम्मी की जो शादी की साड़ी थी ना वो एकदम ही let me tell you baby pink colour की थी, uh, शादी में मिली थी उनको वो साड़ी, uh, मतलब स्पेशल साड़ी थी उनकी वो तो, और उसमें सिक्वीन्स का काम था। और अभी भी आपको इसी तरह के कपड़े बहुत जगह देखने को मिल जाएंगे। और हाँ, मैंने कुछ दिनों पहले आप लोगों से क्वेश्चंस पूछे थे कि चलो एक क्यू एन ए कर लेते हैं, बहुत टाइम हुआ, बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों के इकट्ठे हो गए होंगे। एंड टू माई सरप्राइज वहाँ बहुत सारे क्वेश्चंस आए, तो मैं सोच रही थी करूँ ना करूँ, करूँ ना करूँ, बट then अगर नहीं करूँगी ना तो वो थोड़ा ट्रस्ट इशू वाली बात हो जाएगी। तो मैंने सोचा चलो आज कर ही देते हैं। तो मैं प्रॉब्ली वाली वीडियो आज रिकॉर्ड करूँगी, इससे अलग मैं उसे पोस्ट करूँगी सेपरेटली एकदम क्यू एन ए। तो प्रॉब्ली मैं सोच रही हूँ कि क्या घबराना, चलो फेस कर ही लेते हैं आपके क्वेश्चंस।
और बस लास्ट के कुछ एक हफ्ते रह गए हैं मैंगोज़ एंजॉय करने के लिए। तो हम लोग का तो बहुत ज़्यादा फेवरेट है मैंगो वाटरमेलन, तो we just want the most of it. और ये जो तरीका है मेरे घर में सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है मैंगोज़ खाने के लिए। और बस इसी के साथ आगे हम इस वीडियो के एंड पर। वीडियो में कुछ भी आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक दीजिएगा और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए please. I will be waiting to see you all in the comment section.